अरे kafeel भाई, फुरकान भाई अपने आप को कितना अच्छा समझते हैं, हम अपने अंदर की कमियों को नहीं देखते। उनकी एक कमी हम आपको बताएं?
अरे छोड़ो, जाने दो।
अरे सुनिए तो, उनकी बहुत बुरी आदत है।
अरे होगी, जाने दो यार।
अरे सुन तो लीजिए एक बात।
गीबत करना चाहते हो कि तोहमत लगाना चाहते हो?
न बुराई करना चाहते हैं न तोहमत लगाना चाहते हैं, जो उनके अंदर एक बात है वो बताना चाहते हैं।
गीबत पता है किसे कहते हैं?
किसे कहते हैं आप ही बताइए।
किसी के अंदर कोई बात ऐसी मौजूद हो जो उसके पीठ पीछे इस अंदाज में कही जाए कि उसे अच्छा ना लगे, उसे गीबत कहते हैं। और बात उसके अंदर मौजूद ही ना हो फिर कही जाए तो उसे तोहमत कहते हैं।
हमें भाई सुन लीजिए वरना मेरा पेट फूल जाएगा।
क्या तुम ये चाहते हो अपने मरे हुए bhai ka gosht खाओ?
अस्तगफिरुल्लाह, ऐसा कौन करेगा भाई?
अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गीबत करने वाला ऐसा है जैसे कि उसने अपने मुर्दार भाई का गोश्त खाया। और गीबत करना ज़िना से बड़ा गुनाह है। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी ज़िना से बड़ा कैसे गुनाह है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़ानी तौबा कर लेता है, अल्लाह कबूल फरमा लेते हैं, मगर बुराई करने वाला जब तक कि उससे ना माफ़ी मांग ले जिसकी बुराई की है, अल्लाह ताला उसे माफ़ नहीं फरमाते। और तुमको पता है गीबत का चस्का ऐसा है जिसको लग जाए ज़िंदगी भर छूटता नहीं है। और गीबत करना उसके सारे अमाल को दीमक की तरह चट कर जाता है। और आज का माहौल ऐसा है कि अक्सर लोग बुराई करने में मुब्तला हैं, और ख़ास करके घर की औरतें कि ये कहीं चली जाएं या इनके यहाँ कोई आ जाए तो बस शुरू हो जाती हैं एक दूसरे की कमियां बयान करने। कभी अपनी सास की बुराई, कभी कभी अपनी नंद की बुराई, कभी फ़लाने ने ऐसा कपड़ा पहना, कभी फ़लाने ने वैसा कपड़ा पहना, उनकी फुप्पी अच्छी नहीं थी, उनकी खाला अच्छी नहीं थी। और इस बुराई को बुराई भी नहीं समझती और ख़ुद से फ़ैसला कर लेती हैं कि हम ये बात बता रहे हैं, कोई बुराई थोड़ी ना कर रहे हैं। और यकीन जानो इसी को गीबत कहते हैं, और ये इंसान को जहन्नुम में लेकर के जाएगा। आप बताओ तो क्या कहना चाह रहे थे फुरकान के बारे में?
कुछ नहीं भाई, वो तो बहुत नेक इंसान है।
जन्नती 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 जन्नती।